कि यूट्यूब चैनल आपको बनाना सी खाऊंगी मतन का लखनी कि लाओ जिसके लिए हमें सबसे पहले इंग्रिदियन्स चाहिए वह मैं आपको बता रहे हूं मैंने यहां दो प्यास लिए दर्मयाने कटे हुए दो ट्माटर लिए दर्मयाने कटे हुए दो खाने के चमच णुब क्लेशन का पेस्क लिए है दो दो खाने के चमच उसके बाद धनिया, सबसमिर्च और अद्रक लिए थोड़ी सी गालिष के लिए हुए उसके बाद लिए हमें ने ऑुब घनिया एक खाने का चमच लाल मिर्चे गरमसाला दा खाने का चमच का एक चाय का चमच जीरा, एक खाने का चमच धरामिर्च, दो तीन दार्चिनी, दो मैंने ली हैं बड़ी अलाईजी, एक खाने का चमच बर्यानी मसाला, और थोड़ी सी मैंने ली हैं इमली, और ली है मैंने कड़ी पता, आप दो ले सकते हैं, तीन भी ले सकते हैं, पर मैंने फिर नो यह विय कोर्ब दौ लीए एक किलो मैंने लिए चावल जो कि मैंने अदा अदागेटा फिर फिरे m ada Adventures 돌 बाल्व एऑ using one more एक साद 8 म हेजी मटन और ॉर इसको मैंने बी। सुन इले लिए डिया या, आप देष्किक निया तो प्राशे पुकर में जिसमें मर्जी को ला सकते हैं इसको और साथ मैंने इसमें रखिये थोड़ी सी यख्मी कि अटिकरो हमने ट्रालिया बहुत प्रश्की में प्यास प्यास को अब बोल रों को रहा है को में नयों ale अग्षे सब्सक्राइब साथ और खुछी तरह के भूद लें एक चीज़ी इसमें और डालनी थी मैं आपको बनाना बूल दी थी मैंने लिया है एक खाने का चमच अचा नहीं अच्छा नहीं मेरा में पाला के आपको बूल दी इसमें पानी नहीं दाला था कि इसमें मेरे चाबल जो है वो पक जाए यकनी में मैंने तक्रीबन दो बाउल के करीब पानी डाला है मतलब यह दो बनते हैं आपके छे ग्लास पानी अब यह हमारा पानी बॉल हो गया इसमें हमने डाल देने चाबल आप यह सोच रहे होंगे कि मैंने अभी तक इसमें नमक तो डाला नहीं है वैसे मैंने यकनी में जो था वो एक खाने के चमचे नमक डाल दिया था उसके बाद अब इसमें भी दो खाने के चमचे नमक मैं अट करो पैसी चावल में तले डाल लो किर आपको ऋसमें नमक अट कर बतातीया है अब दो चमचे नमक यह मैं पैले इसमें पहलंड कर युकर वर इसमें बने यह था यह रफ्णी नमट पैले दहा तो जो यह पामी होता है यह अफ्णी दोलता नहीं है जड़ी मैंने इसमें नमग जो है वह बाद में डाला है कि देखेए है कि कितना मज़े का लग रहा है कि हम इसका जो पानी है वह थोड़ा सा फुश्क करेंगे और थोड़ा सा पानी से हम रहने देंगे पानी कु पर में पानी कुछ करेंगे तो पानी कुछ कर लिया तो बड़ा सा पानी कर लिया ने अदा बacas बाड़ा सा पानी है अब और अब मैं इसमें डामनेंगे अपना धनिया, हरी मिच्छे और अधरत जो मैंने परीक काटके रखी होगी थी यह दामने के बाद मैं इसे दरवग दूगी 10 मिनट के दम का 10 मिनट का दम देने के बाद अब मैं इसे खोलूगी तो आपको मेरी बर्यानी ने यह यह दूखने वाला भी तैयार है तो गाइस है मेरा मटन पलाओ बनके रेडि है उमीद करती हूं आपको मेरे मटन पलाओ की रेसिपी जो मैंने आपको बहुत ही असान तरीके से बताई है अच्छी लगी होगी तो गाइस प्लीज सब्सक्राइब में चैनल एंड लाइक माई वीडियो बाबाए झाल